Hello दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे online channel Aaradhya RAS academy में। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2020 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार जीव विज्ञान का क्रैश कोर्स शुरू किया गया था, जिसमें अपना एक चैप्टर है वो कंप्लीट हो चुका है। आज अपना इसमें दूसरा नंबर का चैप्टर है जिसका नाम है जैव विकास। जैव विकास से संबंधित दोस्तों आज मैं आपके लिए टॉप ट्वेंटी प्रश्न लेकर आया हूं जो आपकी परीक्षा के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। इसलिए दोस्तों ये क्लास आपको पूरी देखनी है और पहले नंबर की क्लास अगर आपने पूरी नहीं देखी है तो वो दोस्तों वो जरूर देखें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं पहला प्रश्न। वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम हुआ है लगभग, देखिए बीपीएससी प्री उन्नीस सौ पचानवे में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। वर्तमान प्रमाण के अनुसार पृथ्वी पर जीव का उद्गम हुआ है लगभग, तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा वो है दोस्तों देखिए इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़ और अरब, यानी कि दो अरब वर्ष पूर्व दोस्तों पृथ्वी पर जी, जीव का उद्गम हुआ था। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दो अरब वर्ष पूर्व। ठीक है, याद रखना है आपको। ठीक है, तो इसका right answer D number. Next है, आगे देखिए सेकंड नंबर प्रश्न है, पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है इसमें देखिए चार ऑप्शन आपके सामने है, यूपीपीसीएस मेंस में यह परीक्षा में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। पृथ्वी पर सबसे पुराना जीव कौन सा है? तो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा वो है नील हरित शैवाल। नील हरित शैवाल ये दोस्तों सबसे पुराना जीव है पृथ्वी पर। देखिए ये ऐसे प्रथम जीव हैं जिन्होंने सूर्य के प्रकाश एवं जल के प्रयोग से भोजन का निर्माण करना प्रारंभ किया और इस प्रक्रिया से उत्पन्न हुई ऑक्सीजन गैस वायुमंडल में फैलने लगी और जीवों का विकास हुआ और जीवों के विकास में ये सहायक भी हुई। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए तीन नंबर का प्रश्न है, डार्विन द्वारा प्रस्तुत प्राकृतिक वर्णवाद निम्न में से किस पर आधारित है? डार्विन द्वारा प्रस्तुत प्राकृतिक वर्णवाद निम्न में से किस पर आधारित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है इस इसमें किस पर आधारित है? तो देखिए over production, struggle for existence, Instincts, ठीक है, and variations, survival of the fittest. तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो है इसका बिल्कुल सही उत्तर उपरोक्त सभी हो जाएगा। डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। देखिए उन्नीस सौ सत्तानवे में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। देखिए चार्ल्स डार्विन, ये जो डार्विन दे रखा है, ठीक है, इनका पूरा नाम है चार्ल्स डार्विन। ये इंग्लैंड के जैव विकासविद थे। इन्होंने डार्विनवाद प्रस्तुत किया था, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और डार्विनवाद को ही प्राकृतिक वर्णवाद कहते हैं, ठीक है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। और दोस्तों डार्विनवाद की विस्तृत व्याख्या है वो इनकी पुस्तक प्राकृतिक चुनाव द्वारा जातियों की उत्पत्ति में छपी हुई है, ये भी आपको इसमें याद रखना है। आगे देखिए इसमें चार नंबर का प्रश्न है। देखिए सबसे पहले मैं आपको जीव विज्ञान है वो पूरी करवाऊंगा, उसके बाद में भौतिक विज्ञान कंप्लीट करवाऊंगा, ठीक है। तो टॉपिक वाइज चलेंगे अपन। चौथा नंबर का प्रश्न है, पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी है? पुस्तक दी ओरिजिन ऑफ स्पीसीज किसने लिखी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये लिखी थी दोस्तों किसने? डार्विन ने, ठीक है। डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना। और ये मैंने अभी आपको बताया था इंग्लैंड के जैव विकासविद थे, ठीक है। देखिए प्रश्न 2019 में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है, विकासविद का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? विकासवाद का सिद्धांत है वो किसने प्रतिपादित किया? तो ये किया दोस्तों डार्विन ने। किसने? डार्विन ने। बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, डार्विन। देखिए चार्ल्स डार्विन का मत था कि प्रकृति क्रमिक परिवर्तन द्वारा अपना विकास करती है और विकासवाद कहलाने वाला यही सिद्धांत है आधुनिक जीव विज्ञान की नींव बनाता है, ठीक है। देखिए 2010 में यह प्रश्न पूछा जा चुका है, राइट आंसर डार्विन हो जाएगा। आगे देखिए, जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? जैव विकास को सर्वप्रथम किसने समझाया? तो ये समझाया दोस्तों किसने? लेमार्क ने। किसने? लेमार्क ने समझाया जैव विकास को सर्वप्रथम। देखिए यहाँ पे दोस्तों जैव विकास को किसने समझाया? तो लेमार्क ने। दोस्तों इसे ही लेमार्क का सिद्धांत कहते हैं, ठीक है। तो इसका right answer D number option सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, तो दोस्तों ये किसने किया था? तो ये किया था दोस्तों किसने?
हुगो डी ब्रिज ने, हुगो डी ब्रिज ने दोस्तों विकास के उत्परिवर्तन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। 2005 में ये प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इसका right answer D number option बिल्कुल सही उत्तर। नेक्स्ट है, आगे देखिए सूची फर्स्ट और सूची सेकंड दे रखा है दोस्तों, सुमेलित करना है। ठीक है, देखिए यहाँ पे उत्परिवर्तन का सिद्धांत है वो किसने दिया? तो दोस्तों उत्परिवर्तन का जो सिद्धांत है वो किसने दिया? तो ये दिया था दोस्तों डी ब्रिज ने, डी ब्रिज ने। और विकास का सिद्धांत है ये मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था दोस्तों, विकास का जो सिद्धांत है वो डार्विन ने दिया था। किसने? डार्विन ने। एक जीन एक एंजाइम की परिकल्पना, एक जीन एक एंजाइम की परिकल्पना, ये दोस्तों ये सिद्धांत है ये किसने दिया था? तो ये दिया था दोस्तों किसने? बीडल और टेटम ने, बीडल और टेटम ने। और ओपेरोन अवधारणा है ये दोस्तों किसने दी थी? तो ये दी थी जैकब और मोनोड ने, जैकब और मोनोड ने। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें कौन सा? इसका बिल्कुल सही उत्तर है चार तीन एक दो, चार तीन एक दो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए विकास का मुख्य कारक है, तो दोस्तों विकास का जो मुख्य कारक है वो क्या है? तो इसका मुख्य कारक है वो है दोस्तों प्राकृतिक वर्ण। क्या है? प्राकृतिक वर्ण। तो इसका डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, आगे देखिए इसमें दस नंबर प्रश्न है, जैव विकास के संदर्भ में सांपों के अंगों का लोप होने का होने को स्पष्ट किया जाता है। जैव विकास के संदर्भ में सांपों में अंगों का लोप होने को स्पष्ट किया जाता है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से, अंगों का उपयोग तथा अनुपयोग किए जाने से इसका राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, देखिए फ्रांसीसी जैव वैज्ञानिक लेमार्क के अनुसार परिवर्तन शरीर के उपयोग तथा अनुपयोग के कारण होते हैं। ठीक है, बदलते वातावरण में जीवधारी नई आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु अपने कुछ अंगों का अधिक प्रयोग करते हैं, जबकि कुछ अंगों का कम, जिसके कारण अधिक प्रयोग किए जाने वाले अंग सुदृढ़ और सुविकसित हो जाते हैं। ठीक है, तो इसका right answer A number option बिल्कुल सही उत्तर। 2002 में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। आइए इसमें आगे देखिए, भारत की विशाल वन्य बिल्लियों में किसके बारे में कहा जाता है कि वह हाल ही में विलुप्त हो गई है? तो दोस्तों भारत की विशाल वन्य बिल्लियों के बारे में कहा जाता है कि वह हाल ही में ही विलुप्त हो गई, तो वो कौन सी है? देखिए R S R T S में यह प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों चीता।
ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। देखिए चीता ही वह अकेला पशु है जो भारत में विलुप्त घोषित किया गया है। ठीक है, तो इसका right answer A number option हो जाएगा। आगे देखिए, आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज है, आधुनिक मनुष्य के हाल का पूर्वज है तो वो कौन है? तो वो है दोस्तों इसमें क्रो-मैग्नोन मानुस, क्रो-मैग्नोन मानुस, ये दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, देखिए क्रो-मैग्नॉन मानुस को यानी कि मनुष्य को आधुनिक वैज्ञानिक यानी कि वर्तमान मानव होमोसेपियंस का अंतिम सीधा पूर्वज और आधुनिक मानव की एक उपजाति होमोसेपियंस फॉसिल्स को मानते हैं। ठीक है, ये आपको इसमें याद रखना है। तो इसका right answer B number option हो जाएगा। उन्नीस सौ चौरानवे में यह प्रश्न पूछा जा चुका है। आगे देखिए, शब्द डेनिसोवन कभी-कभी समाचार माध्यमों में किस संदर्भ में आता है? शब्द आता है एक जिसका नाम है डेनिसोवन, कभी-कभी समाचार माध्यमों में किस संदर्भ में आता है? तो ये आता है दोस्तों एक आदि मानव जाति स्पीशीज के रूप में, एक आदि मानव जाति के रूप में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। जो ये डेनिसोवन है ये दोस्तों एक आदि मानव प्रजाति थी जो यूरेशिया के जंगलों में लगभग 1.5 से 2 लाख वर्ष पूर्व निवास करती थी। पहली बार वर्ष 2010 में साइबेरिया की गुफाओं में प्रांत, साइबेरिया की गुफाओं में दोस्तों प्रांतों में जो प्राप्त अस्थि अवशेषों से इनकी पहचान हुई है। ये भी आपको इसमें याद रखना है। तो इसका right answer B number option हो जाएगा। आगे देखिए, इसमें आर्कियोप्टेरिक्स, आर्कियोप्टेरिक्स है, तो दोस्तों ये क्या है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये दोस्तों जुरेसिक युग का सर्वपुरातन पक्षी है। जुरेसिक युग का सर्वपुरातन पक्षी, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा इसका। ठीक है, आगे देखिए दोस्तों, इसमें पंद्रह नंबर का प्रश्न है, आर्कियो, आर्कियोप्टेरिक्स किन वर्गों के प्राणियों के बीच की योजक कड़ी, योजक कड़ी है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो वो है दोस्तों इसमें देखिए आर आर्कियोप्टेरिक्स जुरेसिक युग का एक सर्वपुरातन पक्षी था जिसके जीवाश्म लगभग पंद्रह करोड़ वर्ष पुरानी जुरेसिक चट्टानों से मिले हैं। ठीक है, यह सरीसृपों तथा पक्षियों के बीच का संयोजक तंतु है। तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन हो जाएगा, सरीसृप व पक्षी के बीच की योजक कड़ी है आर्कियोप्टेरिक्स, तो इसका बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए आरएस में प्रश्न पूछा जा चुका है। आगे देखिए मेमथ पूर्वज हैं तो किसके पूर्वज हैं? तो ये पूर्वज हैं दोस्तों किसके? तो ये हाथी के पूर्वज हैं, ठीक है। तो इस यानी कि इसमें डी नंबर का ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। मेमथ प्रजाति वर्तमान समय में विलुप्त है, यह हाथी का पूर्वज माना जाता है, ये आपको इसमें याद रखना है, डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर। आगे देखिए डायनासोर थे। अब जो यहाँ पे डायनासोर दे रखा है, ये डायनासोर क्या है? तो देखिए डायनासोर विशालकाय सरीसृप थे जो कि मध्यजीवी या मेसोजोइक महाकाय युग में थे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा ये आपको इसमें याद रखना है। तो देखिए मेसोजोइक पक्षी, ठीक है, तो इसका राइट आंसर बी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें बी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। देखिए दो बार प्रश्न पूछा जा चुका है ये। आगे देखिए डायनासोर रहे, तो दोस्तों कौन से युग में रहे डायनासोर? तो मैंने अभी आपको बताया था दोस्तों मेसोजोइक युग में डायनासोर रहे थे। तो इसका राइट आंसर सी नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए जीवों के विकास यानी कि इवोल्यूशन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा अनुक्रम सही है? तो कौन सा अनुक्रम इसमें सही है वो अपने को बताना है। तो देखिए सेलामेंडर, अजगर, कंगारू, तो इसका सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। R S I S pre 2009 में ये प्रश्न पूछा जा चुका है, ठीक है। देखिए सेलामेंडर का विकास काल है वो सबसे पहले लगभग 360 मिलियन वर्ष पूर्व है तथा कंगारू का सबसे बाद में लगभग 145 मिलियन वर्ष पूर्व का है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इसमें सी नंबर का ऑप्शन सेलामेंडर, अजगर और कंगारू। तो दोस्तों ये आज अपना जो जो टॉपिक था वो अपना समाप्त हो चुका है, जिसका नाम था जैव विकास, ठीक है। और कल अपना जो टॉपिक आएगा वो उसका नाम होगा दोस्तों वार्गिकी। क्या होगा? वार्गिकी। और वार्गिकी से संबंधित दोस्तों अपन है वो कम से कम 50 प्रश्न तो करेंगे ही। कल अपना तीसरा नंबर का चैप्टर रहेगा जीव विज्ञान के अंदर, तो इसलिए Aaradhya RAS Academy के साथ में बने रहिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।